दोस्तों नमस्कार, एक बड़ी खबर आपको देनी थी। अभी प्राप्त जानकारी के अनुसार जो सीटों की संख्या UPPCS 2018 में है, जिसके लिए आपके आपका रिजल्ट तैयार होगा, वो ग्यारह सौ चौवन सीटें इस समय मौजूदा स्थिति में हैं। ग्यारह सौ चौवन सीटें, और इसी पे आपका अप्रॉक्सीमेट रिजल्ट आएगा, ठीक है ना। तो लगभग बाईस हजार के आसपास लोग प्रारंभिक परीक्षा में सफल होंगे। यह सीट बढ़ सकती है, बढ़ के मैक्सिमम बारह सौ के आसपास होगी, ठीक है ना। फिलहाल ग्यारह सौ चौवन सीटें हैं अभी, और इसी पर संभावित है कि रिजल्ट आएगा। बाकी जो सीटें आई हैं, सीटें तो बहुत ज़्यादा मात्रा में हैं, लेकिन ये सभी दो हज़ार उन्नीस के एग्ज़ाम में जोड़ी जाएंगी। तो दो हज़ार उन्नीस का जो UPPCS का एग्ज़ाम होने वाला है, एक बड़ी परीक्षा, शायद इससे भी बड़ी परीक्षा वो होने वाली है। तो उस अनुसार जो है ग्यारह सौ चौवन सीटों के अनुसार जो कट ऑफ जानी चाहिए छियासी से अठासी हमने बताया था हज़ार सीटों पर, तो पचासी मान के चलिए, पचासी के आसपास ये कट ऑफ जाने की संभावना है, पचासी से अठासी के बीच, ठीक है ना। मैंने एक नंबर ही छियासी से पचासी इसलिए किया है क्योंकि जो सबसे ज़्यादा संख्या कैंडिडेट्स की है, जो हैं सबसे ज़्यादा पचासी के आसपास ही हैं, इसलिए एक नंबर में बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे। यदि कुछ और घटता है तो इसमें बहुत ज़्यादा असंभावना नहीं व्यक्त की जा सकती है कि नहीं घटेगी, हो सकता है कि चौरासी तक तिरासी भी आ सकती है, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ सेफ साइड बता रहा हूँ कि पचासी से अठासी के मध्य कट ऑफ यह जाएगी। इसके मध्य वाले उम्मीद कर सकते हैं परिणाम की। हालांकि जो डिलीट होंगे प्रश्न, कुछ प्रश्नों पर विवाद रहेगा, वो सब बहुत इफेक्ट करेगा रिजल्ट पे, ठीक है, बहुत प्रभाव डालेगा। कुछ लोगों के बहुत कम होंगे, बयासी पे होंगे, वो हो सकता है वो भी क्वालिफाई हो जाएं। कुछ लोग अभी छियासी, अठासी पे होंगे, नब्बे पे होंगे या नवासी पे होंगे, हो सकता है कि उनके घट जाएं। तो काफ़ी यह इस बात पे निर्भर करता है कि उन विवादित प्रश्नों में आपका किस में पड़ रहा है, आप कहाँ तक प्रभावित उनसे हो रहे हैं, ठीक है। रही बात आर ओ दो हज़ार सत्रह के परिणाम की, तो वो कभी भी आ सकता है। कुछ टेक्निकलिटीज़ थी वो अब दूर कर ली गई हैं, तो अब यह रिजल्ट तैयार है, कभी भी दे सकते हैं। मेरे अनुसार शुक्रवार को यह रिजल्ट आर ओ दो हज़ार सत्रह का आ सकता है। और आर ओ में आठ सौ प्लस सीटें हैं, आठ सौ बयालीस समथिंग। मेरिट कम जाने की संभावना है, हमने बता रखा है इसके पहले वीडियोस में। एक सौ दस के आसपास जनरल की कट ऑफ हमने बताई है।
और जैसी खबरें आ रही हैं दोस्तों UPPCS 2018 और UPPCS 2017 जो मेंस हुआ है, इन पर बहुत तेज़ी से काम शुरू हो रहा है, तो जल्द ही परिणाम भी आ सकता है। परिणाम के बाद एक अच्छा वक्त दिया जाए, क्योंकि पहली बार पैटर्न चेंज हो रहा है तो वक्त देने की बात भी हो रही है। तो आप लोग तैयारी करिए, जो लोग सेफ हैं, एक बहुत अच्छा मौका है। 2018 का भी 2019 का भी एक बहुत अच्छा मौका है आपके पास। जिन लोगों का 2018 में कुछ कम रह गया अंक या दुर्भाग्यशाली जो रहे हैं, लेकिन तैयारी अपनी आप जारी रखिए, तैयारी जारी रखिए मुख्य परीक्षा की भी, प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी, क्योंकि अब यह दौर चलता रहेगा, ठीक है। तमाम कोर्सेज चल रहे हैं, आप लोग जहां भी इच्छुक हों वहां ज्वाइन कर लें। हमारे यहाँ भी मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा का कोर्स चलाया जा रहा है। आपको ज्वाइन करना हो तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने डिटेल्स दिए हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आप लोग वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं हमें भी, या कहीं भी जहाँ भी आपकी इच्छा हो। कुल मिलाकर आप अध्ययनरत रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।